Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं Tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग केस स्टडी करने वाले हैं चैप्टर 1 की, जिसमें हम हर एक कंसेप्ट को अच्छी तरीके से समझेंगे और केस स्टडी सॉल्व करेंगे। सो, आपको भी हर एक लाइन समझ आनी चाहिए, तभी आपकी केस स्टडी सही से सॉल्व हो पाएगी। सो, स्टार्ट करते हैं गाइस। और हाँ, अगर फिर भी आपके मन में कोई डाउट रहता है या किसी भी सब्जेक्ट को लेके लाइक Accounts, बिजनेस, Economics, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है, मेरा name that is Tabita Massey, T A B I T A M A double S E Y, ठीक है। तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, इसके अलावा youtube पर कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो, राइट। अब स्टार्ट करते हैं गाइस। और हाँ, एक बात, अगर आपको चैनल, आ, पसंद आता है, वीडियोस पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा फॉर न्यू वीडियोस और आपके डाउट्स के लिए, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर 1 से। तो आपको पता है केस स्टडी को करते वक्त हमें सबसे पहले यहाँ से ना स्टार्ट करते हुए नीचे से स्टार्ट करना होता है लाइन से कि आखिर हमसे पूछा क्या जा रहा है, उसके बाद हम केस स्टडी पढ़ते हैं। तो यहाँ पर to which type and sub type of industry are related the different product described in the above para. तो वो हमसे पूछ रहे हैं कि किस टाइप की और उस टाइप का हमें सब टाइप भी बताना है इंडस्ट्री का, जिसके बारे में यहाँ पे प्रोडक्ट्स के बारे में बात करी जा रही है। तो Shri Radhe industry private limited is a large company, okay, which produce agriculture product like a sugar cane, cotton etcetera. अब भाई ये जो इंडस्ट्री है गाइज, ये शुगर केन बोले तो गन्ने और कॉटन बनाते हैं। Instead of selling these agriculture product in the market, the company use these as a raw material to produce sugar and a cloth in its own established sugar mill and cloth mill at some rural area. अब देखो, ये इन शुगर केन को और कॉटन को बाहर ना बेचते हुए ये अपनी खुद की फैक्ट्री में उसे as a raw material use करते हैं और उससे शुगर और क्लोथ्स, कपड़े बनाए जाते हैं कॉटन से, ठीक है। शुगर मिल में शुगर बनती है, क्लोथ, क्लोथ मिल में कपड़े बनाए जाते हैं। कहाँ पर? सम रूरल एरिया में, where there are a high unemployment, जहाँ पर बहुत सारे लोग बेरोजगार हैं। In this way the company provide employment to above about 200 local people. और इस तरीके से वो एक तरीके से लोगों को क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, जॉब प्रोवाइड कर रहे हैं। तो हमसे पूछा गया था गाइस कौन से टाइप की इंडस्ट्री और सब टाइप ऑफ इंडस्ट्री। तो देखो आपको पता है तीन टाइप की इंडस्ट्री की हम लोग बात करते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी। तो यहाँ पर देखो अगर आप प्राइमरी इंडस्ट्री के बारे में भी बात करी जा रही है, प्राइमरी, प्राइमरी इंडस्ट्री कहाँ पर है गाइज हमारी, जहाँ पर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन आ जाता है, जहाँ पर हम नेचर से रिलेटेड प्रोडक्शन करते हैं, तो वो हमारा प्राइमरी इंडस्ट्री है, जैसे कि शुगर केन और कॉटन, ठीक है। फिर उसका हमें सब टाइप बताना है। तो प्राइमरी में भी आपका एक्सट्रैक्टिव एंड जेनेटिक दो टाइप का होता है। एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज में गाइस हम बेसिकली नेचर से, नेचुरल रिसोर्सेज से एक्सट्रैक्ट करते हैं, चीज़ें बनाते हैं, चाहे फार्मिंग हो, माइनिंग हो, तो यहाँ पे हम वही कर रहे हैं, तो एक्सट्रैक्टिव सब टाइप आएगा। उसके बाद इन्होंने पूछा, बताया है कि ये रॉ मटेरियल को हम यूज़ करते हैं अपनी ही इंडस्ट्री में गाइस, तो उस इंडस्ट्री को हम सेकेंडरी इंडस्ट्री कहते हैं, जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग करी जाती है अदर प्रोडक्ट्स की, राइट। अब मैन्युफैक्चरिंग में ये किस इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग में भी बहुत सारे टाइप हैं। सो मैन्युफैक्चरिंग में ये बात कर रहे हैं गाइस प्रोसेसिंग की। अगर आपने वो थ्योरी वाली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखना। प्रोसेसिंग इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं जहाँ पर बेसिकली क्लोथ एंड, अ, हमारे शुगर को प्रोसेस करके जैसे चीनी बनाई जाती है और कॉटन से कपड़े बनाए जाते हैं, तो प्रोसेसिंग की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो उसमें भी गाइस बहुत सारे टाइप आ जाते हैं, मतलब आपको, अ, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ के भी पार्ट्स ज़रूर याद करने हैं क्योंकि वो पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर अगर वो टाइप पूछें तो सेकेंडरी इंडस्ट्री में हम लोग किस चीज़ की बात कर रहे हैं, सब टाइप क्या है, प्रोसेसिंग इंडस्ट्री की, ठीक है। तो ये हमें इसमें बताना है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट केस स्टडी पर। So guys, uh, first case study हमें क्लियर है, जिसमें सेकेंडरी में मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग में प्रोसेसिंग था, ठीक है। अब हम सेकंड केस स्टडी करते हैं जिसमें हमसे क्या पूछा गया है, हमसे चार क्वेश्चन पूछे गए हैं एक ही केस स्टडी में, जो कि टोटल सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन है। पहला है which economic activity is Farhan going to do, Farhan कौन सी इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहा है, and on which part of business was the information given to Farhan by the business expert. तो पढ़ते हैं एक बार ज़रा। Farhan a young man wants to provide employment to the local people of his village. Farhan एक, uh, गाइस यंग मैन है और वो चाहता है कि अपने गांव में लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे। He decided to do the wholesale business of mobile phone. वो कहता है मोबाइल फ़ोन का होलसेल बिजनेस करूंगा, made by the latest technique से जो भी मोबाइल फ़ोन बने हैं उनका क्या करूंगा मैं, होलसेल बिजनेस करूंगा, यानी कि बड़े माल बड़े स्केल पर खरीदूंगा और बेचूंगा। But so many questions begin to crop up his mind. बहुत सारे क्वेश्चन उसके माइंड में आ गए। क्या क्वेश्चंस आए? How will the goods be brought from distance places and how will the finance be arranged and how will the information on his modern business be conveyed to the people? वो कहता है कि भाई किस तरीके से मैं दूर तक अपनी चीज़ों को पहुंचाऊंगा, पहला। दूसरा, मेरे पास पैसा कहाँ से अरेंज होगा। तीसरा, मैं अपनी इंफॉर्मेशन को, जो बिजनेस की इंफॉर्मेशन है, किस तरीके से लोगों तक पहुंचा सकता हूँ, सामान को कैसे पहुंचाऊं, फिर पैसा कहाँ से लाऊं और अपनी इंफॉर्मेशन को कैसे पहुंचाऊं। He consider a business expert, he consulted, consult किया गाइस उसने बिजनेस एक्सपर्ट मिस्टर बलराम से, who gave him information on the auxiliaries to trade which could solve his problem. Farhan understood what the expert told him. He employed 50 worker and started his business. और उसने बलराम की बातों को माना और अपना बिजनेस स्टार्ट किया। तो पहला हमसे पूछा गया है which economic activities Farhan going to do. So guys कौन सी इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहा है? वैसे तो हमारे पास जब हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं तो सबसे पहले आ जाता है employment, business, profession, right. But यहाँ पर गाइस बात करी जा रही है जहाँ पर हमें इकोनॉमिक एक्टिविटी और भी बताई गई हैं, जिसमें हमारा बेसिकली, इंडस्ट्रीज, ट्रेड है ना, प्राइमरी सेकेंडरी, उससे रिलेटेड बताया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर वो बात ही ऑक्सिलरीज टू ट्रेड एक्टिविटीज़ की कर रहा है और ट्रेड एक्टिविटी की कर रहा है। तो which economic activities Farhan going to do, Farhan कौन सी इकोनॉमिक एक्टिविटी करना चाह रहा है गाइस? तो फरहान करना चाह रहा है ट्रेड, जिसमें वो खरीद कर बेचना चाह रहा है अपने प्रोडक्ट को, ठीक है, वो भी at a large scale wholesale market में। Second guys, on which part of business was the information given to Farhan by the business expert? किस पार्ट पर गाइस बिजनेस, अ, की इंफॉर्मेशन गिवन दी गई है फरहान को एक्सपर्ट, यानी कि बलराम ने गाइस किस बारे में बात करी है? सिंपल शब्दों में बोलूँ तो बलराम ने किस बारे में बात करी, तो बलराम ने किसके बारे में बात करी है गाइस? यहाँ पे लिखा है ऑक्सिलरीज टू ट्रेड, यानी कि हमारे जो ट्रेड करने के लिए हमें जो सहायक हेल्पिंग एक्टिविटीज़ होती है, जैसे कि बैंकिंग हो गया, एडवर्टाइजमेंट हो गया, उसके बारे में यहाँ बात करी जा रही है। If we add the answer 1 and to the and, uh, क्या लिखा है, if we add the answer of A to the answer B, which part of business shall we have? अब देखो ए और बी को अगर है, हम मिलाते हैं गाइस तो हमें पता है ना, देखो first trade, trade plus auxiliaries to trade क्या बन जाता है, कॉमर्स, जिसके अंदर वो सारी एक्टिविटीज़ आती हैं जिसमें हम अपने गुड्स को एक्सचेंज करते हैं, गुड्स एंड सर्विसेज को टू दी कंज्यूमर, राइट। तो यहाँ पर अगर हम फर्स्ट और सेकंड को ऐड कर दें तो वो क्या बनेगा, कॉमर्स बनेगा। हमने पढ़ा है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में गाइस इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स, तो यहाँ पर कॉमर्स की बात करी जा रही है। उसके बाद फोर्थ ये कहते हैं explain the auxiliaries to trade which may solve the problem of Farhan, जो बिजनेस एक्सपर्ट ने बताई है। तो देखो मैंने जैसे पहले जो डिस्टेंस है उसे कहाँ से दूर कर सकते हैं, ट्रांसपोर्टेशन से, राइट। सेकेंड गाइस, डिस्टेंस हो गया, ट्रांसपोर्टेशन से हो जाएगा, फाइनेंस बैंकिंग एक्टिविटीज से, एंड थर्ड जो था इंफॉर्मेशन को कन्वे करना लोगों तक, एडवर्टाइजमेंट। तो तीन ऑक्सिलरीज टू ट्रेड हमें बताए जा रहे हैं जिससे हिंड्रेंस को, यानी कि हम अपने जो भी रुकावटें आएंगी उसको दूर कर सकते हैं, राइट। अब हम बढ़ते हैं गाइस अपनी थर्ड केस स्टडी पर। थर्ड केस स्टडी क्या है, बहुत, अ, इंटरेस्टिंग सी है ये केस स्टडी। देखो थर्ड केस स्टडी में वो हमसे पूछते हैं identify and state two types of industries, industry activity from the above para by quoting the lines. So MVT construction, हमें यहाँ क्या बताना है गाइस, आइडेंटिफाई करना है और state two type of industrial activity. Industrial activity में दो टाइप की इंडस्ट्रियल एक्टिविटी यहाँ पे बतानी है, लाइन को बताते हुए कि कौन सी लाइन से आपको पता चल रहा है, तो वो आपको लाइन भी अपने आंसर में लिखनी पड़ेगी। MVT construction जो है private limited deals in constructing building, bridges, road and dams by using a cement. ठीक है, वो क्या बनाते हैं गाइस? बिल्डिंग बनाते हैं, bridge, road, dams, steel, brick, wood, ये सब चीज़ें वो बनाते हैं। And there are thousand employ in all working in this company. हज़ार लोग काम कर रहे हैं। The managing director of the company mister Shyam Sundar take full care of the quality of the work done. And mister Shyam Sundar हर एक चीज़ का ध्यान रख रहे हैं। Recently the company, uh, company got a contract of constructing 5 big building, 2 bri-, bridges and 1 long road and 1 dam. Contract भी उनको मिल जाता है। The company has got a special division also which owns 100 truck. उनके पास एक सौ ट्रक यानी कि 100 ट्रक भी है guys. And these truck are used for transport, transporting goods on a hire. और वो ये किराए पर ट्रक चलाते हैं, ट्राई, अ, किराए पर देते हैं अपने ट्रक को। This division is working quite successfully. ये भी बिजनेस उनका बहुत अच्छा चल रहा है under the supervision of divisional manager Radhika Dasi. ठीक है, तो वो एक्चुअल में दो बिजनेस कर रहे हैं। यहाँ पे हम, उन्होंने हमसे पूछा आइडेंटिफाई करने को, तो हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं गाइस। आइडेंटिफाई करेंगे तो देखो MVT construction private deals in a construction building, bridge, road and dams. इस लाइन को अगर हम देखें और कोट करके अपने आंसर में लिखेंगे तो यहाँ पर बात करी जा रही है सेकेंडरी इंडस्ट्री में। सेकेंडरी में भी उसका टाइप है गाइस कंस्ट्रक्शन, है ना। हमारे प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी है। सेकेंडरी में मैन्युफैक्चरिंग एंड कंस्ट्रक्शन, तो यहाँ पे कंस्ट्रक्टिंग इंडस्ट्री की बात करी जा रही है जो कंस्ट्रक्शन करते हैं रोड्स वगैरह की। अब इन्होंने सेकेंड इंडस्ट्री के बारे में पूछा तो सेक-, सेकेंड इन्होंने जो ये काम कर रहे हैं, ट्रक ले रखे हैं और वो किराए पर देते हैं, तो ये एक तरीके से सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, तो ये टर्शरी सेक्टर, अ, टर्शरी सेक्टर की बात कर रहे हैं। और इसके लिए हम जो लाइन लिखेंगे guys, the company has got a special division 100 truck and these truck used for transporting, transporting goods on a hire. तो यहाँ तक हम लाइन लिख के इसका आंसर बता सकते हैं कि हम टर्शरी एक्टिविटी की बात कर रहे हैं। तो इस तरीके से आप इसका आंसर कर सकते हो। सो अब हम बढ़ते हैं गाइस अपनी नेक्स्ट केस स्टडी, जहाँ पे what type of activity does doctor Rajiv Mishra perform in the hospital and home. दोनों जगह वो काम कर रहे हैं, तो पढ़ते हैं। डॉक्टर राजीव मिश्रा जो है guys working against the post of a senior doctor है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, ठीक है। He does not discriminate between the rich and a poor while treating his patient medically. When he returns home from the hospital, he attend to the poor patient at home free of cost between 6 PM to 8 PM. भाई घर आके भी वो समाज सेवा कर रहे हैं।
Besides he give them the information about the employment opportunity, वो लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी के बारे में भी बताते हैं। He advises many young people to go into the field of advertising and transportation. They went into these field and remarkably succeed there. लोगों को उन्होंने सजेशन दिया कि आप एडवर्टाइजमेंट में जाओ, ट्रांसपोर्टेशन के काम में जाओ, और लोग गए और वहाँ पे सक्सीड भी हुए। अब इन्होंने हमसे पूछा क्या था कि किस टाइप की एक्टिविटी राजीव मिश्रा परफॉर्म कर रहे हैं। तो पहली तो गाइस जो वो डॉक्टर है हॉस्पिटल में, ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, ठीक है। और जो वो घर आके जो काम कर रहे हैं पुअर पीपल के लिए 6 P M to 8 P M, that is the non economic activity. Second चीज़ उन्होंने हमसे पूछी, explain the auxiliaries to trade mention in the above para. तो ऑक्सिलरीज टू ट्रेड में हमारी हेल्पिंग एक्टिविटी आ जाती है ट्रेड की। तो यहाँ पर कौन सी बात करी जा रही है गाइज, एक एडवर्टाइजिंग की और दूसरा ट्रांसपोर्टेशन। तो आपको इसकी डेफिनेशन लिखकर इसको एक्सप्लेन करना है। तो इजी सी केस स्टडी थी। आई होप गाइज आप लोगों को समझ आई होगी, और अगर फिर भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टा पर मैसेज कर सकते हो या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करे बिना बिल्कुल नहीं जाना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं गाइज, बाय, टेक केयर।